जो परिभाषा जिसको मानता है वो वैसा। जैसे कुछ बच्चे जो नहीं पढ़ते हैं उन्हें तो बहुत दूर है, जो बच्चे पढ़ते हैं उन्हें बहुत पास में कि यार कैसे हमारा सिलेबस कवर होगा। उसी दिशा में हम आपके यहाँ पर हेल्प कर रहे हैं, हम आपके यहाँ पर गाइड कर रहे हैं और आज हम लेकर आए हैं एक और बहुत शानदार सेशन। इस सेशन में हम कुछ कमीशंस के बारे में चर्चा करेंगे, कुछ जो कमीशन है, जो इम्पोर्टेंट कमीशन है, जिनके बारे में आपको पढ़ना चाहिए, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। हम कोशिश कर रहे हैं कि सारे हमारे जो इम्पोर्टेंट कमीशन हैं इस सफ़र में आपके यहाँ से कवर हो जाएं। और ऐसे भी हम उम्मीद करते हैं कि इससे पहले वाली जो क्लास है ना बच्चा पार्टी, आपने उस क्लास को देखा होगा, जिससे जो आपके बेसिक्स हैं वो बेसिक्स को हम बहुत अच्छे तरीके से कवर कर पाए होंगे। चलिए इस सफ़र को शुरू करते हैं। तो बच्चा आज ये हमारी क्लास नंबर तीन है, यहाँ पर ये तीसरी क्लास है और इस क्लास के अंतर्गत हम जो हमारे कुछ कमीशंस हैं, देखो कमीशंस की हमने एक इस तरीके से श्रृंखला को स्टार्ट किया हुआ है जिसके अंतर्गत जो महत्वपूर्ण कमीशन है, जो छोटे छोटे कमीशन है जिनको कम समय में कवर किया जा सकता है, वो कमीशंस हम आपको पहले करा रहे हैं। जैसे कल हमने बात की थी आपसे S C S T commission और उसी के साथ में ओबीसी कमीशन का बेसिक्स भी आपको बता दिया था कि अगर आप उस एक आर्टिकल को देख लेंगे तो लगभग सारी कहानियां आपकी क्लियर हो जाएंगी। जैसे अगर इन ब्रीफ में आज आपसे ओबीसी कमीशन की बात करूंगा, बच्चे आप उसको समझ जाएंगे। ठीक है भाई, तो आज हम लोग पहले बात करेंगे एनसीपीसीआर। ये एक बहुत बड़ा सा शब्द आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, लेकिन बच्चे इसका नाम क्या है? National commission for protection of child right, बाल संरक्षण आयोग। देखो बच्चों वाले मुद्दे अक्सर चर्चा में रहते हैं, तो बाल संरक्षण से क्वेश्चन बनने की संभावना है। फिर हम लोग बात करेंगे नेशनल कमीशन फॉर विमेन, इसकी भी बात करना पड़ेगा क्योंकि अभी आप सबको पता है कि पार्लियामेंट में विमेन रिजर्वेशन की बात कर दी गई है कि विमेन रिजर्वेशन को हम 33% कर रहे हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। और फिर हम लोग बात करेंगे कल का जो हमारा टॉपिक रह गया था national commission for backward classes which is non and OBC commission. आप में से कुछ बच्चे थोड़े से क्लासेस को लेकर उल्टे सीधे कमेंट करके जाते हैं, कोई बात नहीं, कर सकते हैं, आपके पास पूरा अधिकार है, पर कोशिश कीजिए कि अगर आप किसी को अप्रिशिएट नहीं कर सकते हैं उसके बारे में उल्टा सीधा भी नहीं बोलें। एक शब्द होता है दूर के ढोल सुहावने, कुछ चीज़ें दूर से बड़ी अच्छी लगती हैं पर कुछ चीज़ें सच में अच्छी होती हैं। तो बच्चा पार्टी एक बच्चे का सजेशन था कि अब कोशिश कीजिए सर आप हमें पीपीटी से पढ़ाते हैं, तो आज हम जो कमीशन की एक कमीशन को कोशिश करेंगे इस माध्यम से, अगर कमीशंस को हम ऐसे पढ़ सकते हैं क्योंकि ये सारे के सारे फैक्चुअल टॉपिक है तो इनमें ज़्यादा दिक्कतों का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। तो ट्राई करते हैं एक कमीशन को आज उस तरीके से पढ़ने का जिसमें हमें एक बच्चे ने सजेशन दिया था कि आप ऐसे पढ़ा दीजिए। ठीक है, फैक्चुअल डेटा है, फैक्चुअल डेटा को लिख के पढ़ा लिखा हुआ पढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलो तो आज का बच्चा अपना टॉपिक क्या है? टॉपिक है।
टॉपिक है मेरे दोस्त, हम लोग यहाँ पे बात करेंगे national national commission for protection of child right child right बाल संरक्षण आयोग, इस पे चर्चा करने वाले हैं, बाल संरक्षण आयोग। इसी के साथ में हम लोग बात करेंगे N C W national commission for women, राष्ट्रीय महिला आयोग। ये दो हमारे एजेंडा हैं, आज हमें इनको आपसे डिस्कस करना है। और कल का हमारा एक कमीशन रह गया था जिसे आप लोग जानते हैं national commission for backward classes, which is known as पिछड़ा वर्ग आयोग। तो आप देखेंगे कि दो ही क्लास में आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट कमीशन कवर हो गए हैं और अगली क्लास में हम वो जो छोटे-छोटे कमीशन हैं जैसे सीबीसी हुआ, सीआईसी हुआ, इन सारे कमीशंस को हम बेहतर तरीके से कवर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं इस सफ़र को, देखते हैं इस कहानी को। बच्चा पार्टी, हमने एक कमीशन के बारे में चर्चा जो कर रहे थे कल, एनसीबीसी पिछड़ा वर्ग आयोग। तो दोस्त आप इस कमीशन के बारे में किस तरीके से चीज़ों को याद रख सकते हैं, आप इसको थोड़ा सा देख लीजिए। चलो पहले हम बाल संरक्षण आयोग को ही पढ़ लेते हैं। देखो, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग which is known as known as NCPCR। बच्चे अगर हम बाल संरक्षण की बात करें, चाइल्ड प्रोटेक्शन की बात करें, तो एक चीज आपको यहाँ पे याद रखना है कि जो चाइल्ड प्रोटेक्शन है ना दोस्त, इस चाइल्ड प्रोटेक्शन का जो क्राइटेरिया है वो क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है जीरो से अठारह वर्ष। मतलब कौन से बच्चे इसके अंतर्गत आते हैं, तो हम बता देंगे कि जीरो से लेके अठारह वर्ष तक के जो बच्चे हैं इनको हमने यहाँ पे शामिल किया गया है, इनके अधिकारों का संरक्षण करना है। तो हमारा जो बाल अधिकार संरक्षण आयोग है ये किस उम्र तक के बच्चों के अधिकारों का संरक्षण करता है? पहला सवाल आपके पेपर में यही आएगा मेरे दोस्त, तो याद रखना पहला सवाल है जीरो से लेके अठारह वर्ष के बच्चे। ये जो एक्ट बना इससे पहले की जो कहानी है आप जरा पहले उसको देख लीजिए कि हमारा जो संविधान है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ये कॉन्स्टिट्यूशन बच्चों के बारे में क्या बोलता है। अगर आप एक बार कॉन्स्टिट्यूशन को देख लेते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को या जिसे आप लोग कहते हैं संविधान, तो बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली हमारी कवर हो जाती हैं। बच्चे अगर मैं संविधान की बात करता हूं तो भारत के संविधान का एक आर्टिकल आपने देखा होगा जिसे आप लोग कहते हैं आर्टिकल नंबर, जिसे आप लोग कहते हैं आर्टिकल नंबर पंद्रह। आर्टिकल पंद्रह में बोला गया है कि जो राज्य है ये विमन, विमेंस, महिलाएं एंड चाइल्ड, जो बच्चे हैं इनके लिए अगर कोई स्पेशल प्रोविजन करता है, कोई विशेष प्रावधान करता है, कोई विशेष कानून बनाता है, तो ये वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट नहीं माना जाएगा। आप इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा बच्चा कि जो पहला एक आर्टिकल है, पंद्रह आर्टिकल है जो बच्चों के अधिकारों के संरक्षण की बात कर रहा है कि बच्चों के लिए अगर राज्य के द्वारा कोई विशेष प्रोग्राम किए जाते हैं। देखो जैसे भारत का जो संविधान का आर्टिकल पंद्रह है, इसने क्या बोला है कि अगर किसी के साथ जाति, धर्म, मूल वंश, जन्म स्थान, लिंग, इनके आधार पर भेदभाव कर रहे हो तो ये गलत है, ये किसी के मौलिक अधिकारों का हनन है। लेकिन पंद्रह के सब आर्टिकल टू को जाके आप लोग पढ़ोगे तो वहां पे ये चीज बोली गई है कि अगर राज्य बच्चों के लिए, महिलाओं के लिए कोई विशेष प्रावधान बनाता है तो वो हनन नहीं माना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने देखा होगा कि छह वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं, इन छह वर्ष तक के बच्चों के लिए, बच्चों के लिए हमने क्या किया हुआ है बच्चे, ये क्या हुआ है कि इनका टिकट नहीं लगता, आप कहीं भी चले जाइए ट्रेन वगैरह में इनका टिकट नहीं लगेगा। अब सब लोग बोलने लगे ये तो हमारा हनन है, ये तो हमारे साथ भेदभाव है, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि राज्य प्रोविजन कर सकता है। जैसे अठारह वर्ष तक के जो बच्चे हैं इनके लिए सरकार फ्री एजुकेशन देती है, सब बोलने लगे नहीं हम सबको फ्री दो, तो बच्चों के लिए प्रावधान किया जा सकता है। ये आर्टिकल नंबर पंद्रह में ऑलरेडी मेंशन है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से जब आप थोड़ा सा और आगे जाओगे, थोड़ा सा और आगे जाते हो बच्चे, तो हमारे संविधान का जो आर्टिकल चौबीस है, आर्टिकल चौबीस, ठीक है, यहाँ पे क्या बोला गया है बच्चे, यहाँ पे बोला गया है कि जो बच्चे हैं, बच्चे हैं चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चे, चौदह वर्ष से जो कम उम्र के बच्चे हैं ये कारखानों में काम नहीं कर सकते। मतलब below fourteen years age children does not work in any kind of heavy industry. छोटे मोटे काम कर सकते हैं पर किसी बड़े कारखाने में जहां पर रिस्की वर्क है वहां काम नहीं कर पाएंगे। और इसी तरीके से भारत के संविधान का एक आर्टिकल आपने देखा होगा जिसको आप जानते हैं आर्टिकल नंबर 45, 45 ये बात करता था चाइल्ड एजुकेशन की। इसने बोला था कि जो एलिमेंट्री एजुकेशन है ये राज्य के द्वारा इनको प्रोवाइड कराना पड़ेगा। तो बच्चे हमारे संविधान के जो प्रोविजन है, आप इन प्रोविजन पे प्लीज थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यहां से आपसे कोई क्वेश्चन पूछ सकता है, है ना, यहां से आपसे कोई क्वेश्चन पूछ सकता है, ध्यान रखना। तो पहले आप लोग क्या बताएंगे कि ये कितने, किस उम्र तक के बच्चों को प्रोटेक्ट करता है, जीरो से लेके अठारह तक। हमारे संविधान में कहाँ प्रोविजन किया गया है, आर्टिकल पंद्रह, जो कि महिला और बच्चों को विशेष अधिकारों की बात करता है कि कोई भी अगर आपने विशेष अधिकार दे दिया, ठीक है, अगर किसी को कोई भी विशेष अधिकार दे दिया है तो आप ना आप उसको भेदभाव नहीं मानेंगे। आर्टिकल 24 कहता है कि 14 वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे हैं उन बच्चों को आप कारखानों में काम नहीं कराएंगे। और आर्टिकल 45 कहता है कि जो चाइल्ड एजुकेशन है, बच्चों के लिए शिक्षा है, ये शिक्षा प्रोवाइड कराई जाएगी। बच्चे आपकी वॉइस थोड़ा आप कीजिए बेटा, जो चिल्लाना होता है ना, चिल्लाने को पढ़ाई नहीं कहते हैं। मेरे मेरा अपना एक टीचिंग स्टाइल है, मैं बहुत स्लो बोलता हूँ, बहुत धीमा बोलता हूँ, क्योंकि वो मेरा कंफर्ट है। तो प्लीज़ आप अपने वॉल्यूम को रेज कर लीजिए, थोड़ा सा बढ़ा लीजिए, बहुत वॉल्यूम है। मैं भी क्लासेस को बाद में देखता हूँ तो मुझे समझ में आता है कि आवाज़ तो बहुत है, सफिशिएंट है। चिल्लाना अगर टीचिंग है तो फिर हर चिल्लाने वाले लोग ही टीचर बन सकते हैं ना, चिल्लाने से टीचिंग नहीं होती बेटा, ध्यान रखना। चलिए, तो ये आप लोग याद रखेंगे, आर्टिकल 15, आर्टिकल 24, आर्टिकल 45। अब हुआ क्या, हुआ क्या, भारत सरकार ने एक संविधान संशोधन लेके आई, छियासीवां संविधान संशोधन, 86, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में सरकार लेकर आई। और इस संविधान संशोधन के द्वारा सरकार ने एक प्रावधान किया, प्रावधान किया क्या कि आर्टिकल 21 ए ऐड कर दिया, 21 ए। इस 21 ए में बोल दिया कि right right to education, education is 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 F R. जो शिक्षा का अधिकार है एक मौलिक अधिकार है, 21 ए में बोला गया, मतलब ये भी बच्चों को शिक्षा प्रोवाइड कराने के लिए सपोर्ट करता है। और इसी आर्टिकल को प्रभावी बनाने के लिए सरकार ने आरटीई एक्ट बना दिया, शिक्षा का अधिकार अधिनियम बनाया, जिसे आप लोग जानते हैं 2009 के नाम से। और ये लागू हुआ बच्चे कब, कब से लागू हुआ, एक, एक अप्रैल, अप्रैल 2010 से। और इसमें बोला गया कि सभी बच्चों को शिक्षा मिलना चाहिए, अगर उनके पास पैसा नहीं है तब भी आप उनको शिक्षा प्रोवाइड कराएंगे। और इसी के अंतर्गत, इसी के अंतर्गत हमने जो आर्टिकल इक्यावन ए है, इस आर्टिकल इक्यावन ए में एक ग्यारहवां प्रावधान ऐड किया कि बच्चों को शिक्षा प्रोवाइड कराना पालक का कर्तव्य है। Education for children, child education is duty of guardian, child education, education is is duty of guardian. जो भी पालक हैं बच्चों को शिक्षा प्रोवाइड कराना उनका कर्तव्य है। तो हमारे संविधान ने बहुत सारी बातें की हैं बच्चों के संरक्षण के लिए, लेकिन सही से बेहतर तरीके से बच्चों का संरक्षण नहीं हो पा रहा था। इसको लेकर भी काफी सारे काम आए थे, ठीक है, ठीक है। इसको लेकर बहुत सारे प्रावधान थे संविधान में, बहुत सारी चीजें थी, लेकिन फिर भी बच्चों के अधिकारों का प्रोटेक्शन नहीं हो पा रहा था। इसीलिए फिर सरकार ने कुछ प्रयास किए, उन प्रयासों की हम लोग यहाँ पे चर्चा करते हैं, बच्चा समझने की कोशिश करिएगा। मैं एक बार रिकैप कर देता हूँ सारे आर्टिकल। देखो आर्टिकल 15 कहता है कि बच्चों के लिए विशेष कानून बना सकती है सरकार, ये अधिकारों का हनन नहीं माना जाएगा, वॉयलेशन ऑफ एफ आर नहीं माना जाएगा। आर्टिकल 24 में बोला गया है कि 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चे किसी भी कारखाने में काम नहीं कर सकते जो हैवी है, Below 14 years age जो children does not work in any kind of heavy industry and article 41 child education बच्चों के लिए शिक्षा प्रोवाइड कराएगा राज्य। अब 45 एक डीपीएसपी है और जो डीपीएसपी है ये लागू होते हैं राज्य की इच्छा के आधार पर, इसीलिए हम छियासीवां संविधान संशोधन लेके आए 2002 में और हमने बोल दिया right to education is fundamental right. जो शिक्षा है एक मौलिक अधिकार है और आरटीई एक्ट लेके आए 2009 में कि हर एक जगह, चाहे वो सरकारी स्कूल हो या प्राइवेट स्कूल हो, वहाँ उन बच्चों के लिए शिक्षा मुफ्त में दी जाएगी जिनके पास पैसा नहीं है। शिक्षा को हमने यूनिवर्सल बनाने का प्रयास किया, ठीक है, और इसके थ्रू हमने 2010 से हर एक स्कूल में प्रावधान कर दिया कि उन बच्चों को भी शिक्षा दो जिनके पास पैसा नहीं है। इसी के अंतर्गत हमने इक्यावन ए आर्टिकल जहाँ पर एफडी है, ग्यारहवां प्रावधान ऐड किया कि child education is duty of guardian, पालक का कर्तव्य होगा कि बच्चों को शिक्षा प्रोवाइड कराएं, ठीक है। अब इसी दिशा में सरकार ने इन चीज़ों को थोड़ा सा और प्रभावी बनाने के लिए एक्ट बना दिया, नेशनल चाइल्ड प्रोटेक्शन, ठीक है, national commission for protection of child right, NCPCR। आप इसको कैसे जानते हैं? बाल अधिकार संरक्षण आयोग। मैं राष्ट्रीय नहीं लिख रहा हूँ, शॉर्ट लिख रहा हूँ। बाल बाल संरक्षण संरक्षण अधिकार, ठीक है, बाल संरक्षण आयोग, बाल अधिकार संरक्षण आयोग या बाल संरक्षण आयोग, एक आयोग बनाया। सर ये आयोग कब बनाया गया? बच्चा पार्टी ध्यान रखना, ये बनाया गया 2007 में, ठीक है। कब बनाया गया? 2007 में, 2007, 2007 में। इसका ग्राउंड क्या था सर? इसका जो बेस है या जिसे आप लोग ग्राउंड कहते हैं वो क्या है, तो आप लोग बताएंगे कि हमने एक एक्ट बनाया था, child child right right protection protection act act 2005, बाल संरक्षण, बाल अधिकार अधिकार संरक्षण संरक्षण अधिनियम अधिनियम ये कब का है? ये 2005 का है। ये हमने एक एक्ट बनाया, इस एक्ट के अंतर्गत हमने 2007 में बाल संरक्षण आयोग का गठन कर दिया, क्योंकि इस एक्ट में बोला गया था कि हमें बाल संरक्षण आयोग को यहाँ पे गठन करना है, ध्यान रखिएगा, ठीक है बच्चा पार्टी। मैं फिर से बोलता हूँ, एनसीपीसीआर राष्ट्रीय बाल संरक्षण बाल अधिकार संरक्षण आयोग 2007 में बना। इसका आधार क्या था? चाइल्ड राइट प्रोटेक्शन एक्ट 2005, इसके अंतर्गत 2007 में इसका गठन किया गया है। इसके गठन के दो स्तर होते हैं बच्चे, एक हमको देखने को मिलेगा national national चाइल्ड, ठीक है, चाइल्ड राइट प्रोटेक्शन कमीशन, और एक आपको देखने को मिलेगा state commission for protection of child right. इस तरीके से आपको ये देखने को मिल जाते हैं। दो इसके स्तर देखने को मिलेंगे, एक राज्य स्तर पर, एक स्टेट स्तर पर। कब बना? 2007 में। कैसा है इसका स्टेटस क्या है? आपसे कोई पूछेगा कि सर स्टेटस बता दीजिए, मतलब इसकी स्थिति कैसी है या इसकी जो प्रकृति है वो क्या है बच्चे? आप बोलेंगे स्टेट्यूटरी है, स्टेट्यूटरी। आप बोलेंगे यह एक वैधानिक है। कैसा है बच्चा? यह एक वैधानिक निकाय है। तो चार पांच बातें प्लीज आप यहाँ पे लिख लीजिए, किसका गठन किया गया कब? 2007 में। किसके अंतर्गत किया गया? 2005 के एक्ट के अंतर्गत। ये कैसा है? ये एक वैधानिक है। वैधानिक का मतलब क्या होता है सर? वैधानिक का बहुत सिंपल सा मतलब होता है बच्चे कि जो एक्ट के द्वारा बनाए गए हों, एक्ट के द्वारा। देखो इसकी जो सेक्शन तीन है, जिसे आप लोग बोलते हैं सेक्शन या जिसे आप लोग बोलते हैं धारा, तो धारा तीन है, ये बोलती है national national child right protection commission, ठीक है, national child national commission for protection of child right. और इसकी जो धारा सत्रह है, इसका जो सेक्शन सेवनटीन है, ये बोलता है state commission for protection of child right. बस ये दो ही धारा आपको यहाँ पे याद रखनी है, एक धारा तीन, एक धारा सत्रह कि किसके गठन की बात की गई है। 2005 का ये अधिनियम था, ठीक है। इतना जल्दी लिख लीजिए, धीरे धीरे बेटा सबको समझ में आ जाएगा, परेशान नहीं होना है किसी भी तरीके से। अगर आप परेशान होंगे तो चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी, ठीक है, परेशान नहीं होना है बस। चलो यहाँ तक की कहानी क्लियर है बच्चे, सबको कहानी क्लियर है। अब देखो अपन चलते हैं बैकग्राउंड की तरफ, इसका बैकग्राउंड क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है, क्योंकि हिस्ट्री को जानना बहुत ज़रूरी है। अगर हम हिस्ट्री को थोड़ा सा देखने का प्रयास करते हैं, जिसे आप लोग कहते हैं इतिहास, तो आप समझेंगे कि कैसे चाइल्ड राइटों को लेके कानून बनाए गए। बच्चे सबसे पहले ना, सबसे पहले 1974, 1974 में एक राष्ट्रीय नीति बनाई थी बाल संरक्षण के लिए। आपसे कोई पूछेगा कि सबसे पहले कब? 1974 में एक नेशनल, नेशनल पॉलिसी फ्रेमिंग की गई थी, किसके लिए? बाल संरक्षण के लिए। और इसी के बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो 1980 में, 1980 में यूएन ने एक चार्टर जारी किया था, एक चार्टर किया था, UN charter four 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 child right protection, child right protection कब जारी किया गया? 1980 में। और ये बेटा लागू कब हुआ? ये लागू हुआ 1992, 1992 UN, UN charter यूएन चार्टर इनएक्टेड, इनएक्टेड मतलब यह स्वीकृत हो गया, यह अस्तित्व में आ गया। और इस पे, इस पे भारत सरकार ने जो साइन किए वो किए 11 दिसंबर 1992, 1992 में भारत ने इसको साइन कर दिया या भारत सरकार ने इस पे हस्ताक्षर कर दिए। बच्चे इनका परंपरा की शुरुआत कहाँ से होती है? 1974 से। 1974 में भारत ने एक नीति बनाई। उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अस्सी, नहीं सॉरी बेटा नवासी आएगा ये। 1989 में यूएन चार्टर आया, 1989 में यूएन का घोषणा पत्र आया, यूएन घोषणा पत्र किसको लेकर बच्चे, किसको लेकर, किसको लेकर? बच्चों के अधिकारों को लेकर। 1992 में इसको अस्तित्व में लाया गया कि पूरी दुनिया में ये लागू हो गया 1992 में, ध्यान रखना। और भारत ने इस पर 1992 में ही हस्ताक्षर कर दिए, ठीक है भाई। तो उन्नीस सौ नवासी का एक एक्ट है, एक्ट है। 1974 में भारत ने नीति बनाई और भारत ने लागू कब कर दिया? 1992 में। ये तो कहानी चलती रही, ये कहानी चलती रही, चलती रही, चलती रही, चलती रही। इस तरीके से आप इसके बैकग्राउंड को थोड़ा सा यहाँ पे देख लेंगे। फिर भारत सरकार ने क्या किया, देखो भारत सरकार इन अधिकारों को बेहतर बनाने के लिए 2005 में एक एक्ट लेकर आई, 2005 में एक एक्ट लेकर आई जिसे आप लोग जानते हैं child right protection act, CRPA। आप इसको जानते हैं बाल, बाल संरक्षण, संरक्षण अधिकार, अधिकार, बाल संरक्षण अधिनियम या बाल संरक्षण, बाल संरक्षण अधिनियम। कब लाई सर? 2005 में। ये कब पारित हुआ? ये कब पारित हुआ? ये पारित हुआ बच्चा 2006 में। 2006 में, फरवरी 2006 में आपके पास ये पास हो गया। और इसी के अंतर्गत हमने 2007 में, 2007 में कमीशन बना दिए, कमीशन बना दिए। जैसे सेक्शन 3 कहता है कि national commission for protection of child right, और इसका सेक्शन 17 कहता है state commission for protection child right. तो आपसे कोई पूछेगा भारत सरकार एक्ट कब लेके आई? एक्ट लेके आई 2005 में, 2005 में, ठीक है। कब पारित हुआ? फरवरी 2006 में पारित हुआ। 2007 में हमने इसके अंतर्गत कमीशन बना दिए, जो आयोग हैं जिसे आप लोग कमीशन कहते हो, इसका गठन कब किया गया? 2007 में। National commission for protection of child right और state commission for protection of child right, ये सारे आपको देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं 2007 में। इन पे आगे बढ़ने से पहले आपको दो तीन चीजें और याद रखनी है। देखो हमने जो पॉलिसी बनाई है चाइल्ड राइट को लेकर बच्चे, तो ध्यान रखना, एक तो सरकार ने बनाई पहली पॉलिसी 1974 में, फिर सरकार बनाती है 2004 में और फिर सरकार बनाती है 2013 में। सरकार के द्वारा जो नीतियां बनाई गई हैं चाइल्ड राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए, ये कब कब बनाई गई? 1974, 2004 और 2013, ये तीन नीति आप लोग याद रख लेंगे। तो 2005 के एक्ट के अंतर्गत 2007 में आपने कमीशन बना दिया, इस बात का ध्यान रखिएगा। I hope कि यहाँ तक की कहानी आपको क्लियर होगी, ठीक है। I hope कि यहाँ तक की कहानी आप सबको क्लियर हो गई होगी। इसमें किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्या कोई दिक्कत है? क्या कोई दिक्कत है यहाँ पर किसी बच्चे को? नहीं है। यहाँ तक की कहानी सबको क्लियर है? एक बार बता दें कि यस सर क्लियर है, एवरीथिंग is clear. मज़ेदार सेशन है बच्चे ये, आप इनको एंजॉय कीजिए। एक बार सारा रिकैप कराता हूँ, है ना, एक बार सारा रिकैप हो जाएगा अभी। बस आप ये देखिए कि यहाँ तक सब कुछ क्लियर है, कोई डाउट है? नहीं है? चलो चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब देखो, national national commission for protection of child right, N C P C R, ठीक है, इंग्लिश में लिख देते हैं। देखो सबसे पहले आपको याद रखना है इसकी स्थापना कब की गई, सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसकी स्थापना। कुछ बिंदु हमें पढ़ने होते हैं। अगर मैं सबसे पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूं कि एस्टेब्लिशमेंट, एस्टेब्लिशमेंट कब इसकी स्थापना हुई, तो आप सारे बच्चे बता सकते हैं कि इसकी स्थापना की गई 2007 में। कैसे की गई? 2005 के एक्ट के अंतर्गत। अगर बच्चे आपसे कोई पूछेगा कि इसका स्टेटस क्या है, स्टेटस, इसकी प्रकृति क्या है, इसका नेचर क्या है, तो आप बोलेंगे यह हमारा अभी एक, एक वैधानिक निकाय है, या हिंदी में आप इसको संविधिक भी कह सकते हैं, स्टेट्यूरी, या आप इसको संविधिक कह सकते हैं, ठीक है। एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ? 2007 में। प्रकृति कैसी है? इसकी संविधिक है। किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? अगर बच्चे आपसे कोई पूछता है कि ये किस मंत्रालय या किस मिनिस्ट्री का हिस्सा है, तो आप सारे बच्चे बताएंगे कि women, women and, and, and child, child right, right commission, sorry ministry, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत ये आता है। ध्यान रखना। अगर आपसे कोई पूछेगा, अगर आपसे कोई पूछेगा कि ये इसका गठन कब हुआ, 2007 में, इसकी स्थापना कैसा है, संविधिक मंत्रालय कौन सा है, महिला एवं चाइल्ड राइट कमीशन, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, ठीक है भाई, मंत्रालय।
इसकी नियुक्ति कौन करता है बच्चे? अगर आपसे कोई पूछेगा कि इनकी अपॉइंटमेंट कौन करता है, देखो अपॉइंटमेंट, ठीक है, terms and condition, removal, removal, ये सब कुछ बेटा कौन करता है? ये करती है सेंट्रल, सेंट्रल गवर्नमेंट। कौन करती है? सेंट्रल गवर्नमेंट, ध्यान रखना। कौन करेगा? Central government. अपॉइंटमेंट कौन करेगी? केंद्र सरकार। हटाएगा कौन? केंद्र सरकार। ठीक है, ठीक है, डेट भी लिख देते हैं बच्चे, पांच मार्च। लो डेट भी लिख दिया, पांच मार्च। देखो एक क्वेश्चन का आंसर आपको यही मिल जाना चाहिए कि इनके रूल्स एंड रेगुलेशन कौन बनाएगा? केंद्र सरकार। नियुक्ति कौन करेगी? केंद्र सरकार। हटाएगी कौन? केंद्र सरकार। सारे काम कौन करेगा बच्चा यहाँ पर? केंद्र सरकार करने वाली है, ध्यान रखना। इससे रिलेटेड जितने भी काम हैं ये सारे काम बेटा कौन करेगा? सारे काम कौन करेगा? ये करेगा हमारा केंद्र सरकार, ध्यान रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है बच्चे? हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली में। और एज, किस एज के बच्चों को ये शामिल करते हैं? अगर हेडक्वार्टर की आपसे कोई बात करेगा बच्चा तो ये कहाँ है? ये है दिल्ली में। और अगर हमसे कोई पूछेगा सर एज, तो एज होती है जीरो से अठारह वर्ष के उम्र तक के बच्चे। किस बच्चे का ये चेक करते हैं, किस बच्चे की कार्रवाई करते हैं? तो जीरो से लेकर अठारह तक के बच्चों के। ठीक है भाई। अगर हमसे कोई चेयरमैन की बात करता है सर, इनके थोड़े से चेयरमैन बता दीजिए, तो बच्चे इसके पहले जो चेयरमैन थे, पहले पहले फर्स्ट, तो वो थे शांता, शांता सिन्हा। ठीक है, पहले कौन थे? शांता सिन्हा। अभी कौन है? तो अभी हैं आपके प्रियांक, प्रियांक कानू, कानू नागो, प्रियांक कानू नागो। इतनी सारी बातें लिख लो और ऐसे ही लिखना जिससे याद करने में दिक्कत ना हो। सारे बच्चे ऐसे कैसे इनको लिख लेंगे, ठीक है, सारे बच्चे ऐसे कैसे लिख लेंगे, ठीक है। शांता सिन्हा, प्रियांक कानूनागो, शांता सिन्हा पहले थे और अभी कौन है? प्रियांक कानूनागो है, प्रियांक कानूनागो। हाँ बेटा न्यू दिल्ली बच्चे नहीं, ठीक है। चलो दूसरे हैं कुशल सिंह, कुशल सिंह, और तीसरे थे स्तुति नारायण, स्तुति नारायण। तो सारे अध्यक्षों के नाम भी आपके सामने हैं, इनमें से कौन चाहे national commission for protection of child right का चेयरमैन नहीं बना है, आप बता देंगे कि ये सारे लोग यहाँ पे बने हैं। चलो जल्दी लिखो, क्या बात है।
चलिए भाई, लिख लिया बच्चे, फिर से बोलता हूँ। देखो पहला हमने क्या पढ़ा सर? स्थापना। स्थापना कब हुई? 2007 में, 5 मार्च। प्रकृति क्या है? स्टेट्यूटरी, संवैधानिक। मंत्रालय कौन सा आता है बच्चे? तो मंत्रालय आप बताएंगे women child, women and child right ministry, ठीक है। चौथे नंबर पर हमने क्या लिखा बेटा? देखो इसमें बहुत सारी चीजें हैं। पहला अपॉइंटमेंट केंद्र सरकार, सेवा शर्तें केंद्र सरकार, रिमूवल केंद्र सरकार, सब कुछ कौन करता है? केंद्र सरकार। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये है न्यू दिल्ली, ठीक है, न्यू दिल्ली। एज किस ग्रुप के बच्चों के काम देखता है? जीरो से लेकर अठारह वर्ष तक के सारे बच्चों के काम यहाँ पे देखेगा, ठीक है भाई। चलो अब अगर मैं आपसे बात करता हूँ इसके स्ट्रक्चर की, कि सर इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसकी संरचना क्या है, आप हमें एक बार बता दीजिए बच्चे। अगर हम अगर हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं, संरचना की बात करेंगे तो बच्चा ये बनता है, ये बनता है एक प्लस छः से। इसका जो स्ट्रक्चर है वो है कि एक अध्यक्ष होगा, अध्यक्ष, अध्यक्ष और छह सदस्य होंगे। इस चीज का आपको ख्याल रखना है, यहाँ पर कितने सदस्य हैं? छह। चेयरमैन कितना होगा बच्चा? तो चेयरमैन तो हमेशा एक ही हो सकता है, और जो मेंबर्स हैं इन मेंबर्स की संख्या बच्चे कितनी होगी यहाँ पे? छह होगी। अध्यक्ष कौन होगा बच्चे? एक होगा। सदस्य कितने होंगे? छह होंगे, ध्यान रखना। इनकी अपॉइंटमेंट कौन करेगा, ये किसके द्वारा अपॉइंट होंगे? तो बच्चे यहाँ पे लिख देता हूं कि appointed by, appointed, appointed by central government. कौन अपॉइंट करेगा बच्चा? केंद्र, केंद्र सरकार, केंद्र सरकार, ठीक है भाई। अब देखो बहुत सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी बात है। जो सदस्य होते हैं ना बच्चे, सदस्य, इनको तो डायरेक्ट, डायरेक्ट सीधे सीधे सरकार अपॉइंट कर देती है। मतलब इनको तो सीधे सरकार, सीधे गवर्नमेंट अपॉइंट कर देती है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो चेयरमैन है ना बच्चे, चेयरमैन, इसको अपॉइंट करने के लिए एक कमेटी बनती है। चेयरमैन को अपॉइंट करने के लिए एक कमेटी बनती है और इस कमेटी के हेड होते हैं महिला एवं, महिला एवं बाल विकास मंत्री, महिला एवं बाल विकास मंत्री, ध्यान रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट जो मिनिस्ट्री है, इसका जो मंत्री होता है इस कमेटी का हेड होता है, और इसमें दो मिनिस्टर और रहते हैं, वो दो मिनिस्टर कोई भी हो सकते हैं, ध्यान रखना। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है, यहां से बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है कि जो National commission for national commission for protection of child right है, इसके सदस्यों की नियुक्ति समिति की सिफारिश पे की जाती है, नहीं की जाती बच्चे, इसके सदस्यों की नियुक्ति डायरेक्ट केंद्र सरकार करती है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि national commission for protection child right का जो चेयरमैन है, जो अध्यक्ष है, इसकी नियुक्ति सीधे सरकार करती है, सीधे नहीं करती है, समिति की सिफारिश पे करती है। समिति में कितने सदस्य होते हैं? तीन सदस्य होते हैं। अब क्वेश्चन क्या बन सकता है कि बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष को नियुक्त करने वाली समिति के अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री, नहीं होते हैं। क्या प्रधानमंत्री सदस्य के तौर पर शामिल हो सकते हैं? क्या नहीं हो सकते, क्योंकि प्रधानमंत्री हायरार्की में बड़ा है सभी मंत्रियों से। क्या होम मिनिस्टर हो सकते हैं? हाँ, होम मिनिस्टर हो सकते हैं, ध्यान रखना। क्लियर है बच्चा पार्टी? तो सदस्य कैसे नियुक्त किए जाते हैं? सरकार सीधे कर देती है बिना किसी समिति की सिफारिश पर। लेकिन अध्यक्ष को जब भी नियुक्त किया जाएगा, एक तीन सदस्यीय समिति बनाई जाएगी और समिति को कौन चेयर करेगा, उस समिति का हेड कौन होगा? महिला एवं बाल विकास मंत्री। जो भी मंत्रालय में होगा उस समय वही कौन करेंगे, इसके चेयरमैन होंगे, ध्यान रखना। ठीक है भाई, याद रहेगा, याद रहेगा। फिर से बोल रहा हूँ, क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस समिति की अध्यक्षता नहीं करता है प्रधानमंत्री, जिसमें सीआईसी, सीबीसी, ठीक है, या एससी, एसटी सारे कमीशन दे रखे हों, एक ही कमेटी ऐसी है जिसे आप लोग कह सकते हैं आ, महिला एवं बाल विकास मंत्री अध्यक्षता करता है बच्चों से संबंधित जो आयोग है उसके अध्यक्ष को नियुक्त करने के लिए, उसका जो चेयरमैन है इस चेयरमैन को नियुक्त करने के लिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ठीक है भाई, क्लियर है कहानी। कितने मेंबर होते हैं बेटा? कितने होते हैं? छह, छह मिनिमम। नोट लगा के लिखना कि मिनिमम कितनी महिलाएं चाहिए? दो महिला सदस्य अनिवार्य हैं। मतलब पूरा जो हमारा कमीशन है, इस कमीशन में दो महिलाएं होनी चाहिए, वो एक अध्यक्ष एक सदस्य हो सकते हैं या दोनों सदस्य भी हो सकते हैं। ये सारी चीजें लिख लीजिए, सारी चीजें बेटा एक बार अच्छे से लिख लीजिए, फिर मैं आपको इसको रिपीट भी कर देता हूं। मैं एक बार फिर से इसको रिपीट भी कर देता हूं बच्चे, फिर से लिख लीजिए जल्दी से। बाल संरक्षण आयोग, हमने क्या बोला? स्ट्रक्चर, संरचना क्या है? एक प्लस सात। अब देखो कुल कितने सदस्य होते हैं, कुल कितने हो गए बेटा टोटल? अगर आपसे कोई पूछेगा टोटल, बेटा टोटल सात हो गए ना, सात, सात। अध्यक्ष के अलावा कितने हो गए? तो छह होते हैं अध्यक्ष के अलावा। मिनिमम कितनी महिलाएं होनी चाहिए national commission for protection of child right में? मिनिमम दो महिला सदस्य होनी चाहिए। देखो अभी तक हम लोग बात कर रहे थे कहां, SC commission, ST commission, OBC commission, उसमें एक महिला सदस्य अनिवार्य थी, लेकिन यहां दो महिला सदस्यों का होना अनिवार्य है। ठीक है भाई, याद रहेगा, याद रहेगा। अब आपसे कोई पूछ सकता है कि सर कौन बन सकता है, कौन बन सकता है बच्चे? तो समझिए, जब भी आपसे कोई पूछेगा क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन या योग्यताएं। तो देखो एक चीज लिखी गई है कि कोई भी प्रसिद्ध व्यक्ति, प्रसिद्ध मतलब वो फेमस होना चाहिए, एक तो प्रसिद्ध होना चाहिए, पहली शर्त यह है कि प्रसिद्ध हो। अब प्रसिद्ध ऐसे ही नहीं हो जाते, है ना, कोई भी फेमस पर्सनालिटी, लेकिन फेमस पर्सनालिटी किस फील्ड में, किस फील्ड में, देखो या तो वह चाइल्ड राइट मतलब बच्चों के अधिकार के लिए काम करते हो, जैसे आपने एक नाम सुना होगा कैलाश सत्यार्थी, फेमस है क्योंकि बच्चों के लिए काम किया है। अब बच्चों से संबंधित जितनी भी फील्ड है, जितनी भी फील्ड है, जैसे इसमें शिक्षा आ जाती है, शिक्षा एजुकेशन, इसमें जुवेनाइल कोर्ट आ जाता है, इसमें मनोविज्ञान आ जाता है, मतलब बच्चों से संबंधित जितने भी फील्ड हैं, इसमें कानून की पढ़ाई आ जाती है। अगर आप उसमें फेमस हैं, आप सदस्य बन सकते हैं और आप अध्यक्ष बन सकते हैं। तो योग्यता में आपको याद रखना है कि फेमस व्यक्ति होना चाहिए किस क्षेत्र का, वो शिक्षा हो सकती है, वो बाल अधिकार हो सकते हैं, वो बाल न्यायालय हो सकता है, किशोर न्यायालय हो सकता है, बच्चों से संबंधित कानून हो सकते हैं, मनोविज्ञान हो सकता है, समाजशास्त्र, इनके जो फेमस पर्सनालिटी हैं उनको ही हम इस कमीशन में अध्यक्ष और सदस्य के तौर पे अपॉइंट कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है भाई, याद रहेगा, याद रहेगा। ठीक, नियुक्ति कैसे की जाती है ये भी आपको समझ में आ गया। अपॉइंटमेंट कौन करता है मैं एक बार फिर से बताता हूँ। देखो ये तो संरचना मैंने आपको बता दी, अब हम लोग बात करते हैं अपॉइंटमेंट की। अपॉइंटमेंट, देखो अपॉइंट, अपॉइंटमेंट नियुक्ति किसकी, national commission for protection of child right, NCPCR। Appointment में बच्चे दो चीजें आपको याद रखनी है। पहले आप लोग याद रखेंगे कि एक तो यहाँ पे आता है चेयरमैन, मैं पहले मेंबर लिख देता हूँ क्योंकि इनकी नियुक्ति बहुत सरल है, मेंबर्स सदस्य, तो आप बोलेंगे भैया इनका नियुक्ति अपॉइंटमेंट की जाती है direct central government, direct central government सरकार अपॉइंट कर देती है। दूसरा आता है यहाँ पे चेयरमैन, चेयरमैन जैसे आप लोग बोलते हैं अध्यक्ष। सर अध्यक्ष नियुक्त कैसे होता है तो आप बताएंगे चयन समिति के द्वारा। कैसे होगा? चयन समिति, एक कमेटी है वही इसका सिलेक्शन कर सकती है, इसका चयन किया जाएगा एक कमेटी की सिफारिश पर। ये कमेटी कितने सदस्य होगी बेटा? ये कमेटी में होंगे तीन सदस्य। कितने मेंबर होंगे बच्चे इसमें? तीन मेंबर होंगे, तीन मेंबर। इसको चेयर कौन करेगा?
इसको चेयर कौन करेगा? ठीक है, तो minister of minister of women and child development ministry, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के जो मंत्री हैं वो इसको क्या करेंगे, चेयर करेंगे। तो ये इनकी अपॉइंटमेंट की बात हो गई, आप इसको बहुत अच्छे तरीके से याद रखना। एक एक चीज को बार बार बेटा सिर्फ इसलिए बताता हूं ताकि आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ताकि आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। ठीक है भाई, ठीक है। चलो अब हम लोग बात करते हैं इनकी पदावधि कि सर इनका टेन्योर क्या है, टेन्योर, टेन्योर या पदावधि, टेन्योर या पदावधि। देखो भाई अगर हम टेन्योर की बात करेंगे बच्चे बहुत अच्छे से याद रखना, यहाँ पे लिखा गया है सबसे पहले चेयरमैन, चेयरमैन, चेयरमैन का होता है बेटा तीन साल, थ्री ईयर या सिक्सटी फाइव ईयर, तीन साल, तीन वर्ष या पैंसठ साल तक। और जो मेंबर होते हैं, जो मेंबर्स होते हैं ये होते हैं तीन साल या साठ साल, मतलब तीन साल तक रहेंगे या साठ साल तक रहेंगे। और आप यहाँ पे बता देंगे कि maximum, maximum, maximum two time, maximum two time, मतलब सिर्फ दो बार ही इस पद पर ये नियुक्त हो सकते हैं, इससे ज़्यादा बार नहीं होंगे, ध्यान रखना। तो इनकी पदावधि क्या है, इसका टेन्योर क्या है? एक है टेन्योर में अध्यक्ष, जिसे आप लोग बोल रहे हैं चेयरमैन, तीन पैंसठ, और एक है आपके पास बेटा कौन, सदस्य। और सदस्य कहाँ पे आते हैं बच्चे, सदस्य आते हैं तीन साठ में, याद रखना पदावधि, ठीक है, पदावधि टेन्योर। सबसे पहले हमने बात की अपॉइंटमेंट की, कौन करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट। कौन करता है, अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। अपॉइंटमेंट सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है, केंद्र सरकार, ना तो राष्ट्रपति करेगा ना ही सुप्रीम कोर्ट करेगा, ठीक है। पदावधि तीन पैंसठ और तीन सात। हाँ, सचिव भी होता है बेटा, सचिव भी होता है, सचिव हर एक कमीशन में होगा, ठीक है। चलो <clears throat> यहां तक कहानी लिख ली है, यहां तक कहानी लिख ली है। देखो एक होता है त्यागपत्र, त्यागपत्र रेजिग्नेशन, किसको दे सकते हैं बच्चे, ये दे सकते हैं केंद्र सरकार।
केंद्र सरकार। एक होता है रिमूवल, रिमूवल इसे आप लोग कहते हैं पद त्याग, पद से हटाना। कैसे हटा सकते हैं बेटा, कैसे हटा सकते हैं? बहुत सिंपल सी बात है कि केंद्र सरकार, केंद्र सरकार आदेश से, by order of central government, central government इनको हटा सकती है। इसके आधार क्या हो सकते हैं? आधार किस आधार पे हटा सकती है, उसके ग्राउंड क्या है बेटा? ग्राउंड देखो बहुत अच्छे समझना, ग्राउंड्स इसके बहुत क्लियर हैं। एक तो वही साबित कदाचार, साबित कदाचार मतलब वॉयलेशन ऑफ प्रूवन मिसबिहेवियर, चलो ऐसा लिखते हैं, proven misbehaviour, proven misbehaviour. दूसरा संविधान का अतिक्रमण, शक्तियों का दुरुपयोग, दुरुपयोग, misuse of power, misuse of power. तीसरा आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं आपराधिक प्रकरण, आपराधिक प्रकरण, अगर आपके ऊपर कोई क्रिमिनल चार्जेस लग जाते हैं, क्रिमिनल चार्जेस लग जाते हैं तब भी आपको हटा सकते हैं क्रिमिनल चार्जेस। चौथा, दिवालिया अगर आप हो जाते हैं, दिवालिया, बैंकरप्ट, अगर आप लोग बैंकरप्ट हो जाते हैं, अगर आप पागल हो जाते हैं, पागल, पागल, अगर आप किसी भी तरीके से इलनेस हो जाते हैं या कोई भी बॉडी में आपके फिजिकल डिसेबिलिटी आ जाती है तब भी आपको हटा सकती है केंद्र सरकार। ठीक है, कौन हटाएगी? केंद्र सरकार। आधार बेटा क्या है? ये इतने सारे आधार आपके यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, केंद्र सरकार हटा देगी। ठीक है बेटा, कौन हटाएगा? केंद्र सरकार। अच्छा एक चीज याद रखना, अगर आप तीन जो बैठक है, है ना, अगर आप तीन बैठकों में एब्सेंट रहते हैं लगातार, तब भी आपको हटा देंगे। और एक स्पेशल शर्त है, एक स्पेशल शर्त है कि जो चेयरमैन है ना, चेयरमैन, इस चेयरमैन की पोस्ट को 90 डेज में आपको फुल करना है, मतलब ये पद 90 दिन से खाली नहीं रह सकता, ठीक है, खाली नहीं रह सकता, नहीं रह सकता 90 दिन से अधिक। ये शर्त किसी भी में नहीं लिखी गई है बेटा, सिर्फ इसी में लिखी गई है, child commission for child right protection. चलो ठीक है भाई। बेटा देखो कुल सदस्य सात होते हैं अगर अध्यक्ष को मिला लें तो, ठीक है, अध्यक्ष को मिला लें तो कुल सदस्य कितने होते हैं, सात होते हैं। लेकिन अध्यक्ष को छोड़कर कितने हो जाते हैं, अध्यक्ष को छोड़कर हो जाते हैं बेटा कितने यहाँ पर, छह। ठीक, आ रहा है समझ में? चलो भाई ठीक है, तो ये इनके हटाने के आधार हो गए हैं। बेटा कार्य क्या होंगे, कार्य अगर हम वर्क की बात करें बेटा क्या हो सकता है, आप खुद सोच सकते हैं कि वो सभी काम होंगे चाइल्ड राइट से रिलेटेड, मतलब पॉलिसी मेकिंग, पॉलिसी मेकिंग जो नीति निर्माण है, ये नीति निर्माण करना ताकि बेहतर नीति यहाँ पे बन सके, नीति निर्माण में सहायता, review of policy and laws, review of policy and laws, जो भी नीति है, नीतियों एवं कानूनों की समीक्षा करना, समीक्षा करना, बाल अधिकारों, बाल अधिकार संरक्षण, मतलब किस तरीके से हम बाल अधिकारों का संरक्षण कर सकते हैं, ये भी यही बताएगा कि कैसे हम लोग राइट प्रोटेक्शन कर सकते हैं, प्रोटेक्शन। बच्चों के अधिकार से संबंध में अनुसंधान, अनुसंधान मतलब ये यहाँ पे रिसर्च भी करता है कि कैसे और बेहतर हम कानूनों को बना सकते हैं, कैसे हम लोग कानूनों को बना सकते हैं। ठीक, आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि आ, जागरूकता, जागरूकता लाना बाल अधिकारों के संबंध में, आप इसे बोलेंगे कि अवेयरनेस लेके आना। मतलब इसका बेटा बहुत सिंपल सा काम यही है कि जो बाल अधिकार हैं, इन अधिकारों को कैसे बेहतर बना सकते हैं, जो बच्चे अनाथालयों में हैं, जो बच्चे जेलों में हैं, ठीक है, इन सारी चीज़ों को कैसे बेहतर कर सकते हैं, ये सारे के सारे काम इसके होंगे। आप समझो, जैसे विमेन कमीशन है, वो किसके लिए काम करेगा? महिलाओं के वेलफेयर के लिए। ये भी किसके लिए काम करता है? बच्चों के वेलफेयर के लिए। इसमें सारी चीज़ें आती हैं, कोई भी राष्ट्रीय कानून हो, कोई अंतर्राष्ट्रीय कानून हो, कोई राज्य का कानून हो, इन सबको देखेगा। बच्चों के अधिकारों के बारे में जागरूकता लेके आना कि किस तरीके से बच्चों को आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं, सारी चीज़ें इसके द्वारा यहाँ पे बताई जाती हैं। तो ये इसके बेटा क्या है, कार्य है, थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है बच्चा पार्टी। चलिए अब आपसे कोई पूछ सकता है अपनी रिपोर्ट किसे देता है, रिपोर्ट का भी सवाल आ सकता है, सर रिपोर्ट किसको देगा? तो बच्चे रिपोर्ट के दो, जो रिपोर्ट है ये धारा सोलह में है, सेक्शन सोलह में है, और यहाँ बोला गया है कि एक तो ये केंद्र सरकार को देगा, केंद्र सरकार जिसे आप लोग बोलते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट, और ये केंद्र सरकार इसको पटल पे रखती है, मतलब इसे हाउस में रखती है, और संबंधित राज्य सरकार को देगा। अगर किसी राज्य सरकार से जुड़ा मामला है तो ये स्टेट गवर्नमेंट को भी दे देगा, ठीक है भाई, स्टेट गवर्नमेंट को देगा। रिपोर्ट कहाँ है सर? धारा सोलह में किसको देता है? केंद्र के लिए केंद्र सरकार को, और राज्यों से संबंधित मामलों के लिए राज्य सरकार को, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। I hope कि यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई होगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर पावर की बात करें तो सिविल कोर्ट की पावर लेकर चलता है, ठीक है। अगर आप ये लिख लीजिए बेटा, काम लिख लीजिए, काम लिख लो जल्दी। पॉलिसी मेकिंग हमारी जब दो बजे से क्लास स्टार्ट हुई है तो इसी समय आजकल इलेक्ट्रिसिटी परेशान करने लगी है, कल भी चली गई थी, आज भी चली गई, ठीक है भाई। चलो अब हम लोग बात करते हैं पावर्स की कि भाई इसके पास क्या पावर्स हैं, पावर्स शक्तियाँ। तो एक चीज़ याद रखना कि हर एक कमीशन के पास बेटा सिविल न्यायालय की पावर है, सिविल कोर्ट, कोर्ट, ठीक है। इसके पास दीवानी न्यायालय की पावर होती है और दीवानी न्यायालय का मतलब बेटा सिर्फ इतना सा होता है कि किसी भी व्यक्ति पे जांच कर सकता है, किसी भी व्यक्ति को गवाही के लिए बुला सकता है, किसी से भी कोई रिपोर्ट मांग सकता है, कहीं भी ये जांच बिठा सकता है, ये सारी चीज़ें। सर इसमें और भी नहीं, नहीं बेटा सेक्शन तो सत्रह है, बट ध्यान रखना, नहीं नहीं बेटा सिविल के पास ना दंड और जुर्माने की पावर नहीं होते, इसके पास सिविल कोर्ट की पावर है। सिविल जो हमारी <clears throat> सिविल प्रक्रिया संहिता है ना, उसके अंतर्गत इसको उन्नीस सौ आठ के अंतर्गत इसको दी गई है दीवानी न्यायालय की शक्तियाँ सिविल कोर्ट की। मतलब ये किसी के खिलाफ भी समन जारी कर सकता है, समन मतलब ये किसी को बुला सकता है, बुला सकता है, किसी के से कोई भी रिपोर्ट मांग सकता है, किसी से भी कोई भी साक्ष्य मांग सकता है, किसी की कोई भी गवाही ले सकता है, किसी के यहाँ पे कोई भी जांच बिठा सकता है, किसी को भी ये कोई आदेश दे सकता है। ये सारे काम इसके पास हैं, ये सारे काम इसके पास हैं। किसी भी नीति की समीक्षा कर सकता है, समीक्षा, कोई भी आपसे ये कागज मांग सकता है, किसी भी डॉक्यूमेंट की मांग कर सकता है, किसी को भी न्यायालय मतलब अपने पास बुला सकता है। ये इसके पास पावर होती है, शक्तियाँ। ठीक है भाई। अगर हम लोग बात करें सेक्रेटरी सचिव की, सेक्रेटरी साहब या सचिव, तो ये अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट होते हैं, अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। ठीक, रैंक क्या होती है? भारत सचिव, मतलब जो भारत सरकार के सचिव होते हैं इस रैंक का ये अधिकारी होता है सचिव। और सचिव क्या करता है सर? सचिव क्या करता है? ये इसके ऑफिशियल जो वर्क होते हैं, ऑफिशियल वर्क मतलब जो डॉक्यूमेंट होते हैं वो यही करते हैं। ठीक है, एक चीज़ और लिखना कि इनकी जो दो बैठकें होती हैं, मतलब जो हमारा कमीशन है इसकी दो बैठकों में, दो मीटिंग्स में, मीटिंग्स में साठ दिन से अधिकतम का गैप नहीं होना चाहिए, सिक्सटी डेज से अधिक का गैप नहीं होना चाहिए, मतलब साठ दिन के अंदर अंदर इसकी दो बैठकें होना चाहिए। जैसे देखो हमारी संसद है, संसद से क्या बोला है, ठीक है, संसद से क्या बोला है कि संसद ने बोला है छः महीने में दो, इसमें बोला है कि साठ दिन के अंदर अंदर हमें दो बैठकें यहाँ पे करना ही करना है। ठीक है भाई, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। डॉक्यूमेंट बेटा, डॉक्यूमेंट मतलब आ, क्या बोलते हैं आप इनको, हिंदी में डॉक्यूमेंट लिख दो। अब देखो।
तो ये बाल संरक्षण आयोग के बारे में लगभग सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। बारह जून बाल श्रम निषेध, ठीक है, विश्व क्या मनाते हैं हम लोग? Protection provision of of child labour कब मनाते हैं बच्चे? बारह जून, ये डेट याद रखनी है। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाते हैं? ठीक, कब मनाते हैं? बारह जून। और बीस नवंबर, बीस नवंबर को हम लोग क्या मनाते हैं? हम लोग मनाते हैं <clears throat> world world child right day. इतने से फैक्ट आपके लिए ठीक रहेंगे। हम एक बार रिवीजन करा देता हूँ, थोड़ा सा रिवीजन इंपॉर्टेंट होता है। National commission for protection of child right, national commission for protection of child right की बच्चे अगर आप लोग यहाँ पे बात करेंगे तो समझना, सबसे पहले स्थापना, स्थापना बच्चे स्थापना कब की गई? आप सारे बच्चे बता देंगे। स्थापना की गई है कि पाँच मार्च, पाँच मार्च दो हज़ार सात को, सात को किसके अंतर्गत? तो आप बताएंगे एक एक्ट था दो हज़ार पाँच का, दो हज़ार पाँच के अधिनियम के अंतर्गत। और इस एक्ट ने बोला कि इसकी जो धारा तीन है ये कहती है कि national commission for protection of child right N C P C R, और इसकी जो धारा सत्रह है ये कहती है कि state commission for protection of child right, एक केंद्र स्तर पे एक राज्य स्तर पर, और इसकी धारा सोलह में बात की गई है रिपोर्ट की। तो तीन धाराएं बस आपको याद रखनी है, तेरह, सत्रह और सोलह। ठीक है भाई, स्थापना हो गई। अब आपसे कोई पूछ सकता है कि इसकी जो प्रकृति है, प्रकृति कैसी है, किस तरीके का है, इसका नेचर क्या है, तो आप बताएंगे वैधानिक है। कैसा है बच्चे? वैधानिक है, स्टेट्यूरी है, ठीक है, वैधानिक है। अगर आपसे कोई पूछेगा कि संरचना, संरचना बच्चे क्या हुआ, तो आप बता देंगे इसके स्ट्रक्चर में एक अध्यक्ष है, अध्यक्ष, यहाँ पे छह सदस्य होते हैं, छह सदस्य होते हैं, और इनमें मिनिमम, मिनिमम, मिनिमम दो महिला का होना आवश्यक है, दो महिला का होना आवश्यक है। अगर आपसे कोई पूछता है सर कार्यकाल, कार्यकाल जिसे आप लोग बोलते हैं टेन्योर। टेन्योर बेटा क्या होना चाहिए? तो जो चेयरमैन है इसका तीन पैंसठ, तीन पैंसठ, और जो मेंबर हैं इनका तीन साठ, तीन साठ। कितनी बार हो सकते हैं? टू टाइम। ये दो बार इसके बन सकते हैं, मतलब एक बार री अपॉइंटमेंट इसका हो सकता है। रिमूवल कौन करेगा बेटा? तो रिमूवल आप सबको पता है कि रिमूवल करती है central government. Removal, terms and condition, ये सब कुछ कौन देता है? ये हमारी केंद्र सरकार बताती है, ध्यान रखना। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है बच्चे? तो हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। इस बात को आप लोग थोड़ा सा याद रखेंगे। और जो समिति होती है, अध्यक्ष को अपॉइंट करने की जो समिति होती है, चेयरमैन के लिए एक कमेटी बनाई जाती है। ये कमेटी में तीन सदस्य होते हैं, तीन सदस्य। पर इस कमेटी की अध्यक्षता कौन करता है? Women and child development ministry के जो हेड होते हैं वही। और दो सदस्यों को कौन नामित करता है? केंद्र सरकार। कोई भी दो मंत्री इसमें हो सकते हैं, ध्यान रखना। तो ये आपका कमीशन है। I hope कि आप इसको थोड़ा सा समझ गए होंगे। हमने इनके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी आपको बता दिए हैं, ठीक है, हमने इनके कॉन्स्टिट्यूशन राइट भी आपको बता दिए हैं, थोड़ा सा आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है बच्चा पार्टी। चलो, क्या रिवाइज हुआ, मजा आया? थोड़ी सी आज एनर्जी लो है, थोड़ी सी लो है, पर कोई बात नहीं, ठीक। चलो, कुछ कानून है, आप इन कानूनों को भी थोड़ा सा देख लीजिए। कुछ लॉज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, बहुत ज़्यादा लॉज नहीं पढ़ने, दो तीन लॉज अगर आप यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे चाइल्ड लेबर प्रोहिबिशन एक एक्ट है, child labour prohibition act, prohibition act, बाल अपराध संरक्षण अधिनियम, सॉरी बाल श्रम, बाल श्रम निषेध, ये है बेटा कब का? ये है 1986 का। किशोर न्यायालय, जुवेनाइल कोर्ट, किशोर न्यायालय, ये है 2000 और हमने इसको 2016 में अमेंड किया है जुवेनाइल कोर्ट को। और चाइल्ड मैरिज, मैरिज प्रोविजन, बाल विवाह निषेध अधिनियम ये है 2006 का। बस इतने सारे एक्ट आपको याद रखने हैं, इसके अलावा कुछ भी एक्ट याद नहीं रखना है, ठीक है। एक पॉस्को एक्ट भी आपने पढ़ा होगा, protection of child from sexual offence, है ना। पॉस्को बच्चे ये भी बहुत चर्चा में रहता है। पॉस्को एक्ट ये 2012 का है, देख लेना कि provision of child from sexual offence, बच्चों के साथ बहुत सारे सेक्सुअल ऑफेंस होते हैं, ध्यान रखना। लैंगिक जो बच्चों के साथ अ, <clears throat> अपराध होते हैं ना, उन लैंगिक अपराधों से संरक्षण, ठीक, मतलब बच्चों के मिस कंडक्ट, मतलब बैड टच करते हैं बच्चों के साथ, ठीक है, लैंगिक अपराधों से संरक्षण, बच्चों को हम पोर्नोग्राफी दिखाते हैं, ये सब क्या है, ये ये अपराध है, क्योंकि बच्चे का मन तो बहुत चंचल होता है ना, ठीक है। बच्चों का यहाँ सक्षम बैच के कितने लोग हैं, हाँ, POCSO provision over sexual offence है ना, provision for children in sexual offence, लैंगिक अपराध, बच्चों के साथ सेक्सुअल बहुत सारे ऑफेंस होते हैं, जैसे किसी बच्चे को आप पोर्नोग्राफी दिखा रहे हैं, गलत है, किसी बच्चे को आप लोग बैड टच कर रहे हैं, तो वो भी आपके पास क्या है बेटा यहाँ पर गलत है, ध्यान रखना, ठीक है। Protection of children from sexual offence, POCSO इसको हम शॉर्ट में बोल देते हैं, ये 2012 का है। तो हमें क्या याद रखना है, देखो बच्चा, जो बाल श्रम निषेध है ये कब का है, 1986 का, कि भैया बच्चे काम नहीं करेंगे। फिर हमने किशोर न्यायालय जुवेनाइल कोर्ट, जैसे हमारे जो कोर्ट हैं इनके ला, हाँ इनकी लागू होने के लिए हमें बेटा यार यही है, सारे यार यही है, पॉस्को 2012 से सब इसी से आपके पास लागू हुए हैं, ध्यान रखना। चलिए ठीक है, चलो यहाँ तक की कहानी क्लियर है सारे बच्चों को, जल्दी बोलो, एवरीथिंग इज क्लियर हुआ, सवाल बन जाएँगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। MP, MP child right protection commission, ठीक है, चाइल्ड राइट प्रोटेक्शन कमीशन, ये आप लोग ऐसा लिख लीजिए, state commission for protection of child right, इसमें आप लोग आगे लिख दीजिए एम, आप इसमें आगे लिख दीजिए क्या एम, ठीक है भाई। चलो एमपी, इसका गठन कैसे होगा सर, इसका जो फॉर्मेशन होगा फॉर्मेशन या गठन कैसे किया जाएगा सर? आप बताएंगे कि जो सेक्शन 17 है 2005 के अधिनियम की धारा 17, ये बोलती है state commission for protection of child right. किसने दिया है बेटा? 2005 का जो अधिनियम है बेटा। आ सकते हैं सर, किसी और के फ़ोन से अप्लाई कर लें, अपने फ़ोन से हाँ कर सकते हैं ना बच्चे। पेमेंट के कह रहा है ना, पेमेंट दूसरे से हो सकता है, ठीक है, पेमेंट दूसरे से हो सकता है, ध्यान रखना। कब गठन हुआ? 22 नवंबर 2007। देखो सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है। जैसे अगर आपसे कोई पूछेगा सर इसकी संरचना क्या है, संरचना तो संरचना सेम है बच्चे। क्या है, यहाँ भी एक चेयरमैन होगा, चेयरमैन होगा, यहाँ भी छः छः मेंबर होंगे, छः मेंबर होंगे, दो दो विमेंस, दो महिलाओं का होना अनिवार्य है, मिनिमम दो महिलाएं आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। इनके सारे काम कौन करेगा? राज्य सरकार। एवरीथिंग कौन करेगा? State government. सब कुछ स्टेट गवर्नमेंट ही करती है, स्टेट गवर्नमेंट करती है, ध्यान रखना। इनकी टर्म्स एंड कंडीशन, इनकी अपॉइंटमेंट, इनका रिमूवल, सब कुछ कौन करेगा बेटा? यहाँ भी केंद्र राज्य सरकार करती है। वहां जो केंद्र सरकार करेगी, यहाँ ये सारी चीजें। हिस्ट्री की क्लास क्यों नहीं हुई बेटा, ये मैं कैसे बता सकता हूँ, ठीक है। इनका टेन्योर भी सेम है, संरचना सेम है बेटा, इनका जो कार्यकाल है वो कार्यकाल भी सेम है। कैसे होता है सर? देखो जो चेयरमैन है, चेयरमैन ये तीन पैंसठ, और जो मेंबर हैं बेटा ये कितने होंगे? तीन साठ, ठीक है। हटाने की प्रक्रिया वही है, सेम है, स्टेट गवर्नमेंट इनका रिमूवल करेगी। रिपोर्ट किसको देंगे? राज्य सरकार को, ठीक है, राज्य सरकार को। ये कहानी है Madhya Pradesh. Assistant professor paper first का बैच है क्या बेटा? अभी तो नहीं है, लेकिन एक बार टीम से बात कर सकते हैं अगर लॉन्च करें तो, ठीक है भाई। कहानी क्लियर है, कोई दिक्कत?
यहाँ तक की कहानी क्लियर है सबको? जल्दी बोलो भाई, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कहानी को। तो बच्चा पार्टी, हमने चाइल्ड राइट प्रोटेक्शन कमीशन को पढ़ लिया है, राज्य को भी पढ़ लिया है और इससे रिलेटेड लगभग सारे सवाल आपके बन जाएंगे। ठीक है, एक बार बात करेंगे बेटा, एक बार टीम से बात करेंगे, अगर होता है तो हम आपके लिए प्रोवाइड करा देंगे। चलिए देखिए, ये जो कमीशन की क्लासेस है ना बच्चे, ये आप लोगों के वेलफेयर के लिए लॉन्च की गई हैं, जिससे आप लोग बेहतर तरीके से पढ़ सकें। ठीक है, पर हम देखते हैं कि इन क्लासेसों के अभी जो हाल हैं वो क्या हैं, एक बार देखते हैं। ये देखो, अभी हैं करंटली आपके देवेंद्र मौर्य करके कोई व्यक्ति है जो वर्तमान में है, एक बार चेक कर लेना, एमपी वाले थोड़े से चेक करने पड़ते हैं, देवेंद्र मौर्य शायद कोई हैं एमपी बाल संरक्षण आयोग के कमीशन। ठीक है, अब देखो national commission for women, national commission for women मतलब राष्ट्रीय राष्ट्रीय महिला महिला आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग। बच्चे अभी महिलाओं का बोलबाला है, अभी आपने देखा है केंद्र सरकार एक रिजर्वेशन बिल लेके आ गई है, तो यहाँ से भी, ठीक है, यहाँ से भी बहुत सारे सवाल पूछे जाने की संभावना है। हो सकता है कि आपसे एक या दो क्वेश्चन डायरेक्टली महिला कमीशन से पूछ लिए जाएं, है ना, यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, थोड़ा सा आप इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है भाई, चलो बच्चे, अगर हम महिला कमीशन की बात करें तो आप सारे बच्चे जानते हैं कि भारत सरकार ने एक एक्ट लाई थी, है ना, women women right right protection protection act act महिला अधिकार अधिकार संरक्षण अधिनियम कब का है सर ये? ये है 1992, 1992 का। इस 1992 के अधिनियम के अंतर्गत ही, है ना, इस 1992 के अधिनियम के अंतर्गत ही हमने उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे में नेशनल National commission commission for for womens बना दिया, राष्ट्रीय महिला महिला आयोग बना दिया। बच्चे दो चीजें आपको याद रखनी है, एक्ट कब का है? 1992 का, और उसी में है ना, उसी में हमने 1992 में ही, ठीक है, 1992 में ही हमने, सॉरी बेटा एक्ट 90 का है, गलत हो गया एक पॉइंट, ये एक्ट 90 का है और हमने कमीशन बनाया 1992 में। अभी बहुत सारे बच्चे पिन कर जाते हैं, अरे सर गलत पढ़ा दिया, गलत पढ़ा दिया, गलत नहीं बच्चे, एक्ट कब का है? 1990 का, और हमने आयोग कब बनाया? 1992। हाँ ठीक है, 31 जनवरी, देखो मैं डेट भी लिख दूं दोनों की जैसे आपको दिक्कत ना हो। ये जो एक्ट है ये हमारा 30 दिसंबर और ये है 31 जनवरी। ठीक, चलो तो विमेन राइट प्रोटेक्शन एक्ट 90 और अधिनियम कब का है सर? 1990 का। ठीक है, ये जो कमीशन है कब का है? 1992 का। बच्चे अगर ये 1992 का है तो आप इसका नेचर बता देंगे, सारे बच्चे इसकी प्रकृति बता सकते हैं, कैसा होगा ये? स्टेट्यूटरी, ये कैसा होगा? ये होगा वैधानिक। ठीक है, आप इसको लिखना, मैं बस थोड़ा सा पानी ले लूं फिर इस क्लास को अपन आगे बढ़ा रहे हैं। हम्म, संवैधानिक या वैधानिक। ठीक है भाई, चलो ठीक है, चलो नेशनल कमीशन फॉर विमेन। अब बच्चे हम लोग चलते हैं हिस्ट्री की तरफ। का जो हिस्ट्री है इसका बैकग्राउंड आपको पता होना चाहिए। हिस्ट्री, हिस्ट्री इतिहास।
देखो सरकार ने क्या किया ना, 1974, 1974 का वर्ष है, इंदिरा गांधी वाला, यहाँ पे महिला और बच्चों के बारे में बात की गई। 1974 में महिला अधिकार, महिला अधिकार, अधिकार समिति का गठन किया गया। भैया विमेन राइट कमेटी, महिलाओं के पास कितने अधिकार हैं इसको देखने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया 1986 में, 1986 में एक कमेटी बनी जो, सॉरी 1974 में, जो महिलाओं के अधिकारों की बात करती है। इसी कमेटी की सिफारिश पर हम लोगों ने 1986, 1986 में एक मंत्रालय बनाया, ठीक है। 1986 में किस बात की हंसी आ रही है बेटा रितिका, क्यों हंस रहे हैं बच्चे? ठीक है, इसी के अंतर्गत हमने इसी सिफारिश के आधार पर एक एचआरडी मिनिस्ट्री बनाई और एचआरडी मिनिस्ट्री के अंतर्गत हर एक चीज़ को हमने शामिल किया गया था। इसमें एजुकेशन थे, महिलाओं के अधिकार थे, सबके अधिकार इसमें आपको देखने को मिल रहे थे 1986 में, ठीक है। 1986 में हमने 2006 में, 2006 में यहाँ पे बना दिया women and child development ministry, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय बना दिया हमने कब, 2006 में। ये तीन ईयर आपको याद रखने हैं, तीन ईयर आपको याद रखने हैं। इससे पहले वाली कहानी हमने आपको बताई दी है। क्या बता दी है बच्चा, कि दिसंबर 1990 में, 1990 में हमने एक्ट बनाया, एक अधिनियम बनाया, अधिनियम, और इसी एक्ट के अंतर्गत 31 जनवरी 1992 को, उन्नीस सौ बानवे को नेशनल कमीशन फॉर विमेन बना दिया, महिला आयोग का गठन कर दिया। ये महिला आयोग के वो बेसिक्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, जो आपके लिए ज़रूरी हैं। देखो संविधान में अगर हम प्रोविजन की बात करें, 1985 है, ठीक है, ठीक है, देख लेंगे एक बार, चेक कर लेंगे बच्चे, कोई दिक्कत नहीं। महिला अधिकार समिति, एचआरडी मिनिस्ट्री और विमेन चाइल्ड डेवलपमेंट मिनिस्ट्री 2006 में आपके पास आ गई। ये इससे पहले वाली कहानी हमने बच्चे आपको यहाँ पे बता ही दी है। देखो अगर हम लोग संविधान की बात करें, अगर हम महिलाओं से रिलेटेड अगर हम विमेंस या जिसे आप लोग कहते हैं महिला, इन महिलाओं के संवैधानिक प्रावधानों की बात करें कि भाई इनके लिए जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इस कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ दिया गया है या नहीं, हमारा जो संविधान है इस संविधान में कुछ दिया है या नहीं दिया है। बेटा बहुत कुछ दिया है। हमारा संविधान महिलाओं के बारे में बहुत सारी बातें करता है, बहुत सारी बातें। कैसे सर? देखो आर्टिकल 14, 14, यहाँ इक्वालिटी बिफोर लॉ की चर्चा की गई है। इक्वालिटी बिफोर लॉ कि भैया कानून के समक्ष सब लोग समान हैं, यहाँ समता की बात की गई है। समता किसकी? कानूनी। महिला पुरुष के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं करेगा। अगर हम आर्टिकल 15 की बात करते हैं, 15, तो यहाँ सोशल इक्वालिटी की बात की गई है कि किसी भी व्यक्ति के साथ जेंडर के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर आपको सामाजिक समता की बात की गई है, सामाजिक समता की बात की गई है। आर्टिकल 16 एम्प्लॉयमेंट की बात करता है, रोजगार में समानता की बात करेगा कि किसी के साथ भी लिंग के आधार पर, जेंडर के आधार पर रोजगार में भेदभाव नहीं करेगा। तो महिलाओं को इतने सारे प्रोविजन तो दिए ही गए हैं, दिए गए हैं। देखो सबसे पहले इक्वालिटी, कानूनी समता की बात की गई है, सब लोग समान हैं कानून के सामने, चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो। आर्टिकल 15 आपसे कहता है कि सामाजिक समता हर एक समाज में समान है। जैसे हमारे पास पहले पितृसत्तात्मक समाज चलता था, अब दोनों को बराबर मानना है। रोजगार में समता की बात की गई है, ठीक है, ठीक ठीक है, रोजगार में समता की यहाँ पे बात की गई है, इस बात का ध्यान रखना। रोजगार में समता की बात की गई है आर्टिकल जो 15 है इस आर्टिकल 16 में, ठीक। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, एक आर्टिकल और आपको देखने को मिलेगा हमारे संविधान का ही, जिसे आप लोग कह सकते हैं आर्टिकल नंबर 21, 21। यहाँ पे बोला गया है right to marriage, marriage and child birth, child birth. बेटा यहाँ बोला गया है कि सभी को, सभी को अधिकार है शादी का। मतलब मैंने महिलाओं के लिए इसलिए लिखा गया है क्योंकि महिलाओं के लिए ये जो अधिकार है ना बच्चे, ये सीमित कर दिए जाते हैं। ऐसा लगता है कि इनकी शादी, मतलब सबके अपने अपनी मान्यताएं हैं। सब लोग क्या करते हैं बच्चे, सब लोग क्या करते हैं, अपने माता पिता ही उनकी शादी करते हैं। बच्चे जन्म देने का अधिकार भी बेटा इनका एक अधिकार है, ध्यान रखना। ये चाहें तो दे सकते हैं, नहीं चाहें तो मना कर सकते हैं, आप उन्हें बाध्य नहीं कर सकते, ठीक है, बाध्य नहीं कर सकते। आर्टिकल 39, ठीक है, आर्टिकल 39 ए की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, आर्टिकल 39 में बेटा देखो दो प्रोविजन है। आर्टिकल 39 ए आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और यहाँ, ठीक है, यहाँ उन्होंने बोला है स्मॉल ए, Small A equal distribution, equal distribution of resources among among male and female. इन्होंने बोला है संसाधनों का संसाधनों का का समान वितरण महिला एवं पुरुषों के बीच में, समान वितरण होना चाहिए महिला एवं पुरुषों के बीच में। और 39 का जो स्मॉल डी है ये कहता है equal pay for equal work, equal pay for equal work, equal work work. यहाँ पे बोला गया है कि समान कार्य के लिए समान वेतन। जैसे एक पोस्ट पे दो लोग हैं, चाहे वो महिला है चाहे पुरुष है, इनको समान कार्य के लिए समान वेतन मिलना चाहिए, मिलना चाहिए। ठीक है भाई, याद रखेंगे। 39 का ए आपको याद है, 39 का डी आपको याद है कि संसाधनों का समान वितरण होना चाहिए और समान कार्य के लिए समान वेतन सबको यहाँ पे मिलना चाहिए, ध्यान रखिएगा। ठीक है भाई। और जो 43 है, आर्टिकल 43, यहाँ पे प्रसूति सहायता की बात की गई है, मैटरनिटी लीव की बात की गई है कि भैया आपको मैटरनिटी लीव यहाँ पे मिलेगी, सरकार ने इसके लिए कानून भी बनाया है मैटरनिटी लीव। और अगर हम लोग बात करें आर्टिकल 243 डी, डी और आर्टिकल 243 में डी में बोला गया है पंचायती राज सिस्टम में रिजर्वेशन, जो कि आप लोग देखते हैं कि पहले 33% था, लेकिन अब अब कुछ राज्यों ने इसको 50% कर दिया है। इसी तरीके से आर्टिकल 243 टी जो म्युनिसिपालिटीज़ होती हैं, इन म्युनिसिपालिटीज़ में रिजर्वेशन जो पहले 33% था, अब कुछ जगह 50% कर दिया गया है। ठीक है, तो ये सारे आर्टिकल हैं जो महिलाओं को विशेष अधिकार देते हैं या संविधान में कुछ संरक्षण देते हैं। ठीक है, चलो। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग जो नेशनल कमीशन फॉर विमेन है एनसीडब्ल्यू, इस एनसीडब्ल्यू को थोड़ा सा देखते हैं, महिला आयोग को।
जितने सवाल बन सकते हैं वो सारे सवाल हम आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं कमीशनों से। आप सीखें तो बहुत अच्छी बात है, नहीं सीखते हैं तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते। देखो भाई, इसका गठन पहले ऐसे पढ़ लेते हैं ताकि रिवीजन करने में आपको सरलता हो जाएगी। देखो इसका गठन, फॉर्मेशन ये किया गया था बेटा कब? 31 जनवरी 1992। ग्राउंड क्या था, किस आधार पे? तो हमने एक्ट बनाया था 1990। 1990 के अधिनियम की जो सेक्शन है, सेक्शन 3 धारा 3 में इसके गठन की बात की गई थी। इसका गठन किया गया है 31 जनवरी 1992 को उन्नीस सौ बानवे में। ग्राउंड क्या है? 1990 का एक्ट गठन। ठीक है भाई। इसकी प्रकृति, प्रकृति इसका नेचर, तो नेचर है बेटा संवैधानिक। कैसा है बेटा? यह है संवैधानिक या आप इसको कह सकते हैं वैधानिक, संवैधानिक या वैधानिक। अगर आपसे कोई पूछेगा मंत्रालय किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है तो आप बताएंगे मिनिस्ट्री है women and child development ministry, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत आपको देखने को मिल जाता है। अगर आपसे कोई पूछता है कि इसके चेयरमैन, चेयरमैन तो बच्चे पहले चेयरमैन थे जयंती, जयंती पटनायक, और अभी कौन है? तो अभी है हमारी शायद रेखा शर्मा, रेखा शर्मा। ठीक है, ये सारी बातें लिख लो जो आपके लिए जानना जरूरी है। इनसे बहुत सारे सवाल बनते हैं। तो भैया इसका गठन कब हुआ? 1992 में। इसकी प्रकृति कैसी है? स्टेट एवरी है। पहले कौन से थे? जयंती पटनायक। ठीक है, मंत्रालय कहाँ है आप बता देंगे। इसका उद्देश्य क्या होगा? महिला अधिकारों की रक्षा करना। ठीक है भाई, क्लियर है कहानी। अब देखो हम लोग बात करते हैं संरचना।
संरचना या स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर किसका? National commission for women, NCW, महिला आयोग, महिला आयोग। देखो इसकी संरचना की बच्चे जब भी बात करेंगे, इसमें बस एक चीज आपको याद रखनी है जो इंपॉर्टेंट है। देखो क्या होता है बच्चे, इसके स्ट्रक्चर में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बच्चे आपको याद रखनी है उस पर ध्यान देना। एक होगा अध्यक्ष, अध्यक्ष चेयरमैन कौन बनेगा? जो महिला अधिकारों के लिए कार्य कर रहा हो। यहाँ पे होंगे सदस्य, सदस्य होंगे मेंबर पांच, पांच। और तीसरा इसकी संरचना में सचिव भी शामिल होता है बच्चे, जैसे आप लोग सचिव कहते हैं या सेक्रेटरी कहते हैं, ये एक होता है। अब यहां दिक्कत है, देखो आपसे पूछेगा वो, आपसे पूछेगा कि गैर शासकीय, गैर शासकीय, गैर शासकीय सदस्य कितने हैं? आप बताएंगे छह। आपसे पूछेगा शासकीय सदस्य कितने हैं, शासकीय कितने हैं, आप बताएंगे एक। कुल कितने हैं? कुल हो गए सात। यही दिक्कत है नेशनल विमेन कमीशन में। इन सब की अपॉइंटमेंट कौन करता है बच्चे? तो इन सब की जो अपॉइंटमेंट है, अपॉइंटमेंट ये करती है सेंट्रल गवर्नमेंट। इन सब की नियुक्ति कौन करती है? केंद्र, केंद्र सरकार। योग्यता क्या होनी चाहिए? महिला अधिकारों में काम करने वाले समाज सेवक होते हैं। ठीक है, अपॉइंटमेंट कौन करता है बेटा? अपॉइंटमेंट करती है भारत सरकार। ठीक है, ठीक, क्लियर है? नोट लगा के लिखना, एक मेंबर एससी एंड एसटी, एक सदस्य एससी एवं एसटी का भी इनमें होना अनिवार्य है। एक ही चीज आपको यहाँ पे लिखना है बेटा, एक चीज आपको यहाँ पे याद रखना है बस। योग्यता क्या है? महिलाओं के क्षेत्रों में काम करने का होना चाहिए। ठीक है, क्लियर है कहानी बच्चा पार्टी? चलो अब देखो टेन्योर, कार्यकाल। अध्यक्ष और सदस्य। तीन साल पैंसठ वर्ष, तीन साल या पैंसठ वर्ष। त्यागपत्र एवं रिमूवल, पदत्याग व पद से हटाना, पद त्याग व पद से हटाना, ये भी किसके दायरे में है? ये भी केंद्र सरकार के दायरे में आता है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के दायरे में आता है। हटाने के ग्राउंड वही हैं, पागल हो जाए, दिवालिया हो जाए, ठीक है, तीन में बैठकों में नहीं आए, इन सब के आधार पे आप इनको यहाँ पे हटा सकते हैं, ध्यान रखना। सेवा शर्तें कौन करता है? केंद्र सरकार करता है, ठीक है। कार्य क्या है? महिलाओं से संबंधित सभी काम यही करते हैं, महिलाओं से संबंधित सभी काम बेटा कौन करते हैं? यही करते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। ठीक, कोई दिक्कत नहीं बेटा। वर्तमान जितने भी कमीशन है ना बेटा, आप लोग परेशान मत होइए, जितने भी हमारे कमीशन हैं, इन कमीशन के जो भी ऑफिशियल्स हैं, अभी इनको मत पढ़िए बेटा, अभी मत पढ़िए। इन कमीशंस के जो आयोग हैं, इन आयोगों के अध्यक्ष, अध्यक्ष और जिसका सचिव आपको याद रखना है, सचिव, ये सब मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा पेपर के पंद्रह दिन पहले, before fourteen days of examination, यहाँ आपको मिल जाएंगे सारी चीज़ें। तो अभी सिर्फ आप बेसिक चीज़ों को पढ़ लीजिए, ठीक है। अभी सिर्फ आपकी बेसिक चीज़ों को पढ़ना है और ज़्यादा ध्यान नहीं देना है किसी भी चीज़ पे, ठीक है भाई, ठीक है। चलो बच्चे, अगर इसी तरीके से हम लोग महिला आयोग, मध्य प्रदेश महिला आयोग की बात करें तो मध्य प्रदेश जो महिला आयोग है, ये मध्य प्रदेश महिला आयोग बच्चे ये बना तेईस मार्च, तेईस मार्च 1998 को। सेम है सब कुछ, सारे काम राज्य सरकार करेगी, वहाँ केंद्र सरकार करती थी, यहाँ सारे काम कौन करेगा? राज्य सरकार करने वाली है, ठीक है। तो आज भी हमने दो कमीशंस आपको पढ़ा दिए हैं, एक नेश देखा जाए तो चार हो जाते हैं, एक national child right protection commission और state child right protection commission, फिर हमने पढ़ा नेशनल वुमेन कमीशन और जो राज्य का महिला आयोग है। इससे संबंधित सारी चीज़ें बच्चे हमने आपको यहाँ पे बता दी हैं कि I hope आप इनको समझ गए होंगे, ठीक है। चलो।
इनके कार्यकाल भी बेटा सेम होते हैं, सेम होते हैं, तीन साल तीन साल, ठीक है। चलो बेटा, यहाँ मिनिमम विमेन नहीं है, ये महिला आयोग की बात चल रही है, इसमें मिनिमम विमेन कैसे हो सकती है? हाँ, इससे बोला है कि एक एससी और एक एसटी, ये होना अनिवार्य है। एक एससी से आना चाहिए और एक एसटी से आना चाहिए, एक एससी और एक एसटी से होना चाहिए, बस ये अनिवार्य है, ठीक है। चलिए, I hope कि आपको कहानी यहाँ पे क्लियर हो गई होगी, किसी प्रकार की कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है, किसी बच्चे को कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। देखो, हम आपके लिए बहुत मेहनत करके लेकर आए थे राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, और इसकी टाइमलाइन सब कुछ है यहाँ पे, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। आप at the rate Gaurav sir one को जाके ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, at the rate Gaurav sir one, ये सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक घोषणा पत्र हमने एक राष्ट्रीय नीति बनाई 1980 में, घोषणा पत्र जारी हुआ, सॉरी 1989 में, 1990 में इसको हमने लागू कर दिया, बानवे में भारत ने हस्ताक्षर कर दिए, एक राष्ट्रीय नीति बनाई, फिर हमने अधिनियम बनाया 2005 का था। ये देखो 2007 में गठन किया गया है, 2005 के एक्ट के अंतर्गत। कैसा है, वैधानिक है, स्टेटरी बॉडी है। मंत्रालय कौन सा आता है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। क्षेत्र कौन सा है, संपूर्ण भारत। ये कहाँ पे काम कर सकता है, ऑल ओवर इंडिया में। कार्य क्या करेगा, बाल अधिकारों का संरक्षण, चाइल्ड राइट प्रोटेक्शन। अध्यक्ष कौन है अभी, प्रियांक कानूनगो, ठीक है। और उम्र सीमा क्या है, जीरो से अठारह वर्ष की उम्र सीमा है। फिर इसके उद्देश्य क्या है बच्चे, देखो बाल अधिकारों से संबंधित सभी कानून, कोई भी कानून, कोई भी नीति, कोई भी कार्यक्रम, कोई भी प्रशासनिक तंत्र हो, इसका समन्वय करना है, मतलब कोऑर्डिनेटर की भूमिका निभाता है ये। राष्ट्र, राज्य, जिला, ब्लॉक स्तर पर नीतियों का सही क्रियान्वयन करना, proper implementation of policies at the nation, state, district, district and block level. प्रत्येक बच्चे तक पहुंच सुनिश्चित करना, बच्चों के अधिकार हर एक बच्चे तक पहुंचना चाहिए, इसका काम है। देखो संरचना की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं बच्चे, तो क्या है, एक चेयरमैन हो गया और छह मेंबर हो गए, एक चेयरमैन, एक छह सदस्य और कम से कम दो महिला सदस्य होनी चाहिए, मिनिमम टू विमेन्स मैंडेटरी है। नियुक्ति कौन करेगा, सदस्यों की नियुक्ति करते हैं केंद्र सरकार करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट, और तीन सदस्य समिति के द्वारा की जाती है अध्यक्ष की। और इसको चेयर कौन करता है, Women and child development ministry की हेड इसको क्या करती है बेटा, चेयर करती हैं। सारा डेटा हम आपके लिए लेकर आए थे, ठीक है, सब कुछ सब कुछ आपके लिए इस तरीके से लेके आए थे, पर आपकी डिमांड थी कि सर हमें पीपीटी से नहीं पढ़ना है, तो मैंने आपको सब कुछ बोर्ड से लिख के यहाँ पे पढ़ा दिया है, ठीक है। चलो आप इसको देख लीजिएगा, ये चेयरमैन है, अध्यक्ष का कार्यकाल है तीन साल या पैंसठ वर्ष, और सदस्य करते हैं तीन साल और साठ वर्ष तक काम, ठीक है। फिर योग्यताएं हैं, बाल कल्याण के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किया हो, chairman has done remarkable work in the field of child welfare. सदस्यों के लिए क्या है बेटा, ये शिक्षा, बाल स्वास्थ्य, देखभाल, कल्याण, किशोर न्याय, श्रम संकट, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र और बच्चों के कानून से जानकार हों। सदस्यों का इस्तीफा, अध्यक्ष सदस्य किसी भी समय केंद्र सरकार को लिखित त्यागपत्र लिखकर पदत्याग कर सकते हैं। ये सारी कहानी बच्चे हमने आपको बता दी है और उम्मीद है कि लगभग ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। फिर हम आपसे कल मुलाकात करेंगे, तब तक आप लोग बेहतर तरीके से पढ़ते रहें। Have a nice time, good day, खुश रहें और मस्त रहें।